मित्रों, आप civil service की तैयारी करने जा रहे हैं, इस हेतु मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दोस्तों, शुभकामनाओं की अपनी एक सीमा होती है। सच यह है कि शुभकामनाएँ सच में तब्दील हों, इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम एक्शन में आएँ और civil service के प्रिपरेशन के लिए आपको किस तरीके के एक्शन की ज़रूरत है, इसके लिए मैं आपसे आज कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात करने जा रहा हूँ और ये मुद्दे ग्यारह कुल मिलाकर हैं। मैं आज आपसे ग्यारह उन पॉइंट्स के बारे में बातें करूँगा जो मुझे लगता है कि civil service के प्रिपरेशन की शुरुआत इनसे ही की जानी चाहिए। हो सकता है कि आप ऐसा कर ही रहे हों और यदि बाय the वे ऐसा नहीं हो रहा हो तो मुझे विश्वास है कि सुनने के बाद आप इस दिशा में कदम उठाएँगे, क्योंकि जो 11 स्टेप्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ, सच पूछे तो civil service की तैयारी की दृष्टि से इसमें एक भी ऐसा स्टेप नहीं है जिसके बारे में आप लिबर्टी ले सकें या इसमें से किसी को भी आप इग्नोर कर सकें। इसमें से फ्रेंड्स जो सेवन स्टेप्स हैं या सात जो बातें हैं कह लीजिए, ये भौतिक बातें हैं, यानी कि वस्तु से संबंधित हैं, जो आपके पास प्रिपरेशन के लिहाज से होनी चाहिए। और जो चार बातें हैं ये साइकोलॉजी से रिलेटेड हैं, या यूँ कह लीजिए कि एक्शन के स्टाइल से रिलेटेड हैं, या यूँ आप कह सकते हैं कि ये आपके व्यक्तित्व या आचरण से संबंधित हैं। तो आइए हम इन्हें सिलसिलेवार देखते हैं। मित्रों, जो सबसे पहली चीज़ जो आपके साथ होनी ही चाहिए, किसी भी हालत में होनी चाहिए, जिसकी कोई बहुत बड़ी कीमत नहीं है, बहुत ही सस्ती होती है, लेकिन इम्पोर्टेंस इसका बहुत ज़्यादा है, वह है मैप। जो भी आपके पढ़ने का कमरा है, उस पढ़ने के कमरे में जहां आप जिधर मुंह करके पढ़ते हैं, उस दीवार पर दो मैप निश्चित रूप से टंगे होने चाहिए। उसमें से एक होगा वर्ल्ड का पॉलिटिकल मैप और दूसरा होना चाहिए इंडिया का पॉलिटिकल मैप। आप पाएंगे कि केवल इन दो मैप से संपर्क अगर आपका लगातार बना रहता है तो ये civil service के प्रिपरेशन में आपकी कितनी ज़्यादा अद्भुत तरीके से मदद कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है वह है सिलेबस। आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि मैं सिलेबस की बात क्यों कर रहा हूँ। दोस्तों, मेरा ये बड़ा कड़वा अनुभव रहा है कि स्टूडेंट civil service की तैयारी करना तो शुरू कर देते हैं, लेकिन civil service का जो सिलेबस है, या तो उस सिलेबस को बहुत जानते नहीं हैं और यदि जानते भी हैं तो उसे समझते नहीं हैं। जो UPSC का जो सिलेबस है, मुझे लगता है कि उसे केवल जानने तक ही सीमित मत रखिए, उसके बारे में आपकी समझ होनी चाहिए और वो जो समझ भी है वो थोड़ी सी इन डेप्थ होनी चाहिए, गहरी समझ होनी चाहिए और यह सिलेबस भी आपके टेबल पर होना चाहिए ताकि समय-समय पर आप उससे मदद ले सकें, उसे देखते रहें। और स्पेशली मेंस की प्रिपरेशन के लिए तो ये सिलेबस जो है एक तरीके से लाइट हाउस की तरह काम करता है। जो तीसरी जो इम्पोर्टेंट बात है इसी के साथ ही मित्रों, वह है अनसॉल्व्ड पेपर। मुझे लगता है कि हर स्टूडेंट के पास पिछले तीन सालों मिनिमम पिछले तीन सालों के अनसॉल्व्ड पेपर होने ही चाहिए। उसमें प्री भी शामिल है और मेंस भी शामिल है। यदि आप इसे पाँच साल तक एक्सटेंड कर सकें तो बेहतर है, लेकिन तीन साल भी मैं समझता हूँ कि सफिशिएंट है। तीन साल के तो होने ही चाहिए। और स्पेशली आप जानते हैं कि 2013 से मेंस के सिलेबस में परिवर्तन हुआ है, क्वेश्चन पेपर के तौर तरीके में भी परिवर्तन हुआ है। इसीलिए मेंस के जो सिलेबस, मेंस का जो अनसॉल्व्ड पेपर होंगे उसे आप 2013 एंड इधर रखें। उससे पहले के जो अनसॉल्व्ड पेपर हैं आपके लिए ज़्यादा उपयोगी सिद्ध नहीं होंगे। तो यूँ कह सकते हैं आप कि अगर आप 2016 में वाले एग्ज़ाम को शामिल कर लेंगे तो मेंस के आपके पास चार साल के पेपर्स हो जाएंगे और प्री के भी आप चाहें तो चार साल, तीन साल या पाँच साल तक के पेपर रख सकते हैं, ताकि आप बीच-बीच में उन्हें देखकर अपने न केवल डायरेक्शन का ही निर्धारण कर सकें, बल्कि किस एंगल से पढ़ना है, उसके कितने डेप्थ में जाना है, किस टॉपिक की कितना इम्पोर्टेंस है, वो सब भी बीच-बीच में आप उस, उनके बारे में जान सकेंगे। दोस्तों, इस तीसरे तत्व के बाद जो फोर्थ आता है, डेफिनेटली अब हम पढ़ने की चीज़ों पर आते हैं सीधे-सीधे। ये तो आपकी मदद करने वाली चीज़ें थी। निश्चित रूप से फ्रेंड्स, एनसीईआरटी की किताबों के बारे में आप सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और उसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। एनसीईआरटी की किताबें इसलिए सजेस्ट की जाती हैं क्योंकि आप भी टेंथ तक एनसीईआरटी की किताबें ही पढ़ते रहे हैं। दूसरा ये चूँकि ये नेशनल सिलेबस को कवर करता है, राष्ट्रीय स्तर पर ये सिलेबस चलता है और इसमें समझाया भी बहुत अच्छे तरीके से गया है, बहुत ही बेसिक्स से समझाने की कोशिश की गई है, इसमें बाकायदे एक्सरसाइजेज दिए जाते हैं। तो इसलिए एनसीईआरटी की किताबें मूलभूत पुस्तकों के रूप में आपकी मदद करेंगी। तो एनसीईआरटी की किताबों को आप बिल्कुल इग्नोर मत कीजिए। अगर आपको दूसरी किताबें भी मिलती हैं, आपकी रुचि है तो आप बिल्कुल उन्हें भी पढ़िए, कोई उसकी मनाही नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी की किताबों की कीमत पर नहीं। आ, मैं दोस्तों इसके बाद जो आपके रीडिंग मटेरियल में जो नेक्स्ट जो आएगा, जिसे आप पांचवा पांचवी वस्तु कहेंगे, फिफ्थ स्टेप कहेंगे, वो है न्यूज़पेपर्स। दोस्तों दो तरह के न्यूज़पेपर्स पढ़ने अब आपके लिए अनिवार्य हो गए हैं, स्पेशली जब से 2013 का पैटर्न बदला है। उसमें एक जो न्यूज़पेपर होगा वो नेशनल लेवल का न्यूज़पेपर होगा, स्तरीय न्यूज़पेपर जो आप पसंद करते हैं वो एक न्यूज़पेपर लीजिए। अगर आप किसी छोटी जगह पर हैं और वहाँ से कोई अखबार निकल रहा है या स्टेट से कोई अखबार निकल रहा है लेकिन उसमें नेशनल न्यूज़ कवर नहीं हो रही है, या यूँ कह लीजिए कि वो नेशनल लेवल के एडिटोरियल और आर्टिकल्स उसमें नहीं आ रहे हैं, तो आप अपने को उस तक ही सीमित न रखें। जहाँ से भी हो सके आप एक नेशनल लेवल का न्यूज़पेपर ज़रूर अरेंज करें और साथ ही साथ एक आर्थिक पेपर, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड पेपर, जैसे इकोनॉमिक टाइम्स है, बिजनेस स्टैंडर्ड है, हिंदी और इंग्लिश में पेपर अवेलेबल हैं, ये एक पेपर ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि आपका जो जनरल स्टडीज़ मेंस का जो थर्ड पेपर है जिसमें इकोनॉमिक्स से लगभग लगभग सवा सौ से डेढ़ सौ नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, वो तब तक आपके कंप्लीट नहीं हो सकेंगे जब तक कि आप इकोनॉमिक का इंडिपेंडेंट न्यूज़ पेपर नहीं पढ़ेंगे। आप इस भ्रम में बिल्कुल न रहें कि जो नेशनल न्यूज़पेपर है उसी से इकोनॉमिक का कंपोनेंट भी कवर हो जाएगा। नो डाउट कि थोड़े बहुत, थोड़ा बहुत कवर हो जाता है, लेकिन वो कमांड आपकी नहीं हो पाएगी कि जिस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनके आप बहुत अच्छे तरीके से उत्तर देकर और बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। तो दोस्तों न्यूज़पेपर्स में दो न्यूज़पेपर्स आपको डेली पढ़ने हैं, एक नेशनल न्यूज़पेपर्स और दूसरा इकोनॉमी पर बेस्ड न्यूज़पेपर। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो छठवां जो होगा वो है न्यूज़। न्यूज़ के बारे में मैं दो न्यूज़ आपको सजेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स। उसमें एक है रेडियो न्यूज़, और ये जो रेडियो न्यूज़ है ये जो रात की खबरें आती हैं 8:45 पर और 9 बजे, हिंदी और इंग्लिश में, पहले 15 मिनट की हिंदी में आती है फिर इंग्लिश में आती है। ये दोनों न्यूज़ चाहे तो दोनों सुने, नहीं तो एक न्यूज़ तो आपको सुननी ही सुननी है, और उसमें अगर आपको प्रेफरेंस देना है तो प्लीज़ आप उस न्यूज़ को प्रेफरेंस दीजिए जिसे आप मेंस के मीडियम के रूप में जिस लैंग्वेज को लेना चाह रहे हैं। तो ये रेडियो न्यूज़ आपको रात की हर हालत में सुननी है। बाकी इधर जो न्यूज़ आती हैं अगर आप उन्हें नहीं सुनेंगे तो कोई बात नहीं, बल्कि ज़्यादा अच्छा होगा कि उन्हें न सुने, उसमें समय न लगाएँ, क्योंकि उस सब का सारांश आप कह लीजिए संक्षिप्त रात की न्यूज़ में आपको मिल जाता है। और इसी के साथ ही साथ मैं एक न्यूज़ और सजेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स, वो है डीडी न्यूज़।
दूरदर्शन की रात की जो खबरें आती हैं वो बहुत अच्छी खबरें होती हैं। मैं चैनल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, आपका अपना इंटरेस्ट है तो आप चैनल्स की खबरें सुनिए, लेकिन जो डीडी न्यूज़ है उसमें आप देखेंगे कि सारी चीज़ें कवर होती हैं। खासकर जो हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस हैं वो कवर हो जाते हैं। कभी-कभी वो एक किसी पर्टिकुलर टॉपिक को उठा करके उसका पूरा सर्वे, पूरी स्टडीज़, पूरे इंटरव्यूज़ देते हैं, उससे आपका वो टॉपिक कवर हो जाता है। और सबसे बड़ी बात है कि ये जो टॉपिक सेलेक्ट करते हैं वो टॉपिक ऐसे होते हैं जो आपके सीधे-सीधे civil service से जुड़े होते हैं। इससे आपकी प्रिपरेशन में सीधे मदद मिलती है, उसमें गवर्नमेंट का वर्जन होता है और अपडेटेड होते हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत ही मूल्यवान चीज़ है, डीडी न्यूज़ आपको डेली सुननी चाहिए। और इसके अतिरिक्त जहाँ भी आपको चैनल्स पर अच्छे टॉपिक्स पर अगर डिबेट सुनने को मिलते हैं, अच्छे टॉपिक्स पर जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं, इम्पॉर्टेंट कौन से हैं वो आपको आपके सिलेबस से पता लग जाएगा, वो आपके अनसॉल्व पेपर से पता लग जाएगा, तो डिबेट भी ज़रूर सुनें। तो दोस्तों, न्यूज़ के अंतर्गत मैंने तीन पॉइंट्स आपको बताए, ऑल इंडिया रेडियो की रात की न्यूज़, दूरदर्शन की रात की न्यूज़ और चैनल्स पर आने वाले डिबेट्स। दोस्तों, सातवें पॉइंट के रूप में मैं आप लोगों का ध्यान दिलाना चाहूँगा, जिसकी तरफ स्टूडेंट्स जनरली ध्यान नहीं देते हैं, वो है लैंग्वेज। देखिए, आप जो भी आपको अपनी बात कहनी होगी और जिसके माध्यम से आप एग्जामिनर तक पहुंचेंगे या इंटरव्यू बोर्ड के सामने अपने को रखेंगे, वह केवल लैंग्वेज है, मीडियम सिर्फ लैंग्वेज है। हाँ, दोस्तों, लैंग्वेज पर आपको काम करना चाहिए। आपकी लैंग्वेज बेहतर हो, उसमें रिदम हो, उसमें गलतियां ना हो, लिखने की भी गलतियां ना हो, बोलने में शुद्धि, देखिए कि कितना आप सही लैंग्वेज बोल सकते हैं। एक सुंदर भाषा जो होती है तो उस पर भी थोड़ा सा वक्त लगाएं ताकि जो एग्ज़ामिनर है वो आपके प्रेजेंटेशन से प्रभावित हो सके और निश्चित रूप से अगर वह प्रभावित होता है तो उसका बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट आपके मार्क्स के स्कोर पर पड़ेगा। तो लैंग्वेज को भी आप बिल्कुल इग्नोर न करें, उस पर भी थोड़ी मेहनत करें। नई भाषा विकसित होती रहती है, नए नए शब्द आते रहते हैं, कहने के नए अंदाज बनते रहते हैं, तो प्लीज़ लैंग्वेज पर भी काम करें। तो मित्रों, ये सात पॉइंट्स थे जो वस्तुओं से रिलेटेड थे, यानी कि आपको वस्तु के रूप में चाहिए, एक भौतिक तत्व है। फ्रेंड्स, अभी मैंने जिन सेवन स्टेप्स की बात की है, इनमें से अधिकांश चीज़ें अगर आपको एक जगह चाहिए तो मैं बताना चाहूँगा कि वह afeias.com पर उपलब्ध हैं और वह भी आप सोच कर देखें कि फ्री में आप डेली afeias.com को विज़िट कर सकते हैं। वहाँ आपको यहाँ तक कि जो currentaffairs जो होते हैं, जिसमें रेडियो न्यूज़ है और आपके अखबार भी सात आठ अखबार होते हैं, उन सब की एनालिसिस होती है, गाइडेंस होती है, इन डेप्थ चीज़ों को देखने और समझने का तरीका बताया जाता है और अखबारों की क्लिपिंग्स वहाँ आपको अवेलेबल मिलेंगी, न्यूज़ आपको ए I R के वहाँ, इस तरह की ढेर सारी ऐसी बातें जो इस इससे पहले मैंने सेवन स्टेप्स के तहत आपसे बताई हैं, वे सभी आपको एक ही स्थान पर अवेलेबल हो जाएंगी। तो आ, मैं रिकमेंड करूंगा स्पेशली कि इस यह भी आपके एक तरीके से तैयारी की दिनचर्या का एक हिस्सा अगर हो जाता है तो डेफिनेटली वह बेहतर होगा। अब मैं नेक्स्ट चार उन पॉइंट्स की तरफ आप लोगों को ले जाना चाहूँगा जो आपके आचरण से संबंधित हैं, कंडक्ट से संबंधित हैं, पर्सनालिटी से संबंधित हैं, पढ़ने के तौर तरीकों से संबंधित हैं, या यूँ कह लीजिए कि आपके मनोविज्ञान से संबंधित हैं। मित्रों, इसमें जो एक बहुत बड़ी बात होती है वह होती है कंटिन्यूटी की। आप देखिए कि civil service की तैयारी यदि आप कर रहे हैं तो आप प्रिपरेशन के कंटिन्यूटी को कितना निभा पाते हैं। मैं कंटिन्यूटी की बात ये नहीं कह रहा हूँ कि आप रोज़ अगर पाँच घंटे पढ़ने का फैसला करते हैं तो पाँच घंटे पढ़ें ही। एटलीस्ट इस कंटिन्यूटी को आपको न्यूज़ वाले हिस्से के लिए और न्यूज़ पेपर वाले हिस्से के लिए मेंटेन करना ही चाहिए, चाहे जो भी हो जाए। क्योंकि देखिए ये रोज़ की बात है और यदि आप एक दिन चूक जाते हैं तो आप ये मत समझिए कि आप एक दिन चूक रहे हैं, मतलब उस घटना से आगे की जब चीज़ें आप सुनेंगे पढ़ेंगे तो वो लिंक टूट चुका होगा और वो लिंक का टूटना सच पूछे तो बहुत महंगा पड़ता है। तो प्लीज़ कंटिन्यूटी को आप मेंटेन करके चलें। मित्रों, कंटिन्यूटी की ताकत को आप खरगोश और कछुए की कहानी से जानते हैं, जिसमें खरगोश के खिलाफ कछुआ जीत जाता है क्योंकि वो कंटिन्यूटी को मेंटेन कर रहा था। आ, मित्रों, मैं दो बातें आपसे और करूंगा पढ़ने को लेकर के। इसमें दो चीज़ें शामिल हैं। एक तो ये है कि जब आप पढ़ें तो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के साथ पढ़ें, ये इसका नौवां पॉइंट है। इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच का मतलब है कि जब आप एक सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो अपने को एक ही सब्जेक्ट तक सीमित न रखें, उसको देखें कि दूसरे सब्जेक्ट तक आप कैसे पहुंचा सकते हैं, दूसरे सब्जेक्ट से कैसे जोड़ सकते हैं। सपोज जैसे आप अगर हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो वो सिर्फ हिस्ट्री नहीं है, वो एक समय का पॉलिटिकल सिस्टम है, अपने समय के सोशल, सोशल सिस्टम को भी बता रहा है, वो कल्चर, आर्ट एंड लिटरेचर को भी बता रहा है, ट्रेडिशंस को भी बता रहा है, वहाँ ज्योग्राफी भी है। तो एक ही सब्जेक्ट में न जाने कितने सारे दूसरे सब्जेक्ट शामिल होते हैं। जब आप इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के साथ जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो न केवल आपकी पकड़ ही उस पर बनेगी, बल्कि आप देखेंगे कि जो नेक्स्ट पॉइंट है जो मैं आपसे चर्चा करने जा रहा हूँ, टेंथ पॉइंट, वो, वो है आपके इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के माध्यम से एनालिटिकल पावर को डेवलप करना। जब आप इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच से पढ़ना शुरू करेंगे तो आपके अंदर एक विश्लेषण करने की एक अलग तरीके की क्षमता पैदा होगी, आपके अंदर एक दृष्टि आएगी, क्योंकि आप फिर एक ही टॉपिक को दूसरे दूसरे सब्जेक्ट से जोड़ करके अपनी बात रख सकेंगे। जैसे मान लीजिए कि आप समाज की किसी भी समस्या पर बात करते हैं तो आपको क्या लगता है कि उस समाज की समस्या में राजनीति शामिल नहीं है, या उस समाज की समस्या में जुडिशरी शामिल नहीं है, या ट्रेडिशन शामिल नहीं है, साइकोलॉजी शामिल नहीं है, ढेर सारी चीज़ें शामिल होती हैं। तो ये आदत आपकी पड़ जाएगी। इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच से पढ़ने के कारण आपकी आदत बदल चुकी होगी और फिर आप में एक ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट या आप कह लीजिए कि एनालिटिकल पावर डेवलप हो जाएगी, और जब एनालिटिकल पावर डेवलप हो जाएगी तभी आप उस स्थिति में पहुंचेंगे कि मेंस के क्वेश्चंस के आंसर दे सके। एटलीस्ट मेंस के लिए तो वो बहुत ज़रूरी है। और मित्रों, last but not the least, eleventh point है, वो है अपने आँख और कान लगातार खुले रखें। यानी कि आप देखिए सोसाइटी में क्या हो रहा है, अपने समय के प्रति सतर्क रहिए, लोगों से इंटरेक्ट कीजिए, क्योंकि उससे आप एक व्यावहारिक अप्रोच तक पहुंच सकेंगे कि प्रैक्टिकली क्या होता है। इसलिए जहां भी आपको मौका मिलता है, मान करके चलिए कि इसका इस्तेमाल आप civil service की प्रिपरेशन के लिए कर सकते हैं। यानी कि आपकी जो प्रिपरेशन है, मुझे लगता है कि केवल किताबों तक सीमित न होकर किताबों से बाहर जो हमारे जीवन का एक जीवंत क्षेत्र है, जो इंटरैक्टिव जो अप्रोच होती है, उसके तहत भी आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं, बशर्ते कि आप अपने आँख और कान खुले रखें। तो मित्रों, ये मैंने आपको 11 पॉइंट्स बताए हैं। इनके डिटेल्स को जानने के लिए फिर आगे हमारे और वीडियो उपलब्ध रहेंगे, उसमें फिर मैं एक एक पॉइंट को लेकर के फिर आप लोगों से थोड़े से विस्तार के साथ चर्चा करूंगा। मुझे उम्मीद है कि यदि आप इन सूत्रों को लागू करेंगे तो डेफिनेटली सफलता के मंजिल के करीब आप पहुंच चुके होंगे। धन्यवाद।